Hello students, class twelfth accountancy chapter number three reconstitution of partnership firm. हमने फोर एडजस्टमेंट्स देख लिए हैं। फिफ्थ एडजस्टमेंट जो हमारा लास्ट एडजस्टमेंट है इस चैप्टर में, वो हमें देखना बाकी था, तो मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, ध्यान दीजिएगा। Adjustment of partners capital account. तो इससे पहले हमने सेक्रीफाइसिंग एंड गेनिंग रेशो देखा था, गुडविल का प्रोपोर्शनेट वैल्यू का एडजस्टमेंट देखा था, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड रिजर्व्स उनका एडजस्टमेंट देखा, देन एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ के रिवैल्यूएशन के थ्रू जो प्रॉफिट एंड लॉस हुआ, ये सब एडजस्टमेंट्स हमने देखे थे। तो अब उन सभी एडजस्टमेंट्स को हम partner's capital अकाउंट में फाइनली एडजस्ट करते हैं। ओके, ठीक है, यानी recording of sacrificing and gaining ratio, यानी त्याग अनुपात एवं लाभ अनुपात, प्रोपोर्शनेट वैल्यू ऑफ गुडविल यानी ख्याति की value, then previous years accumulated profit and reserves यानी पिछले वर्षों के संचित लाभ का आ, लेखा, देन प्रॉफिट और loss on revaluation of assets and liabilities यानी संपत्तियों एवं दायित्वों के पुनर्मूल्यन से होने वाले लाभ या हानि का लेखा। ये सब मोस्ट कॉमन एडजस्टमेंट्स हैं जो कि कैपिटल अकाउंट में करने होते हैं। ठीक है, तो कैपिटल अकाउंट में इन सारे एडजस्टमेंट्स को करने के बाद फाइनली जो बैलेंस ट्रेस आउट होता है वही बैलेंस जो है कैपिटल अकाउंट का न्यू फाइनल बैलेंस कहलाता है। ओके, ये भी हो सकता है इवन समटाइम्स कि जो भी बैलेंस आया है उसे पार्टनर्स अपने new capital sharing sorry profit sharing ratio के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना चाहें। ठीक है, यानी हो सकता है कि नया जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है पार्टनर्स का, पहले कुछ और था, वन इस टू टू था या थ्री इस टू फाइव था, वॉट एवर। अब उन्होंने डिसाइड किया कि profit sharing ratio one is to one रहेगा, तो वो कैपिटल भी अपने इसी रेशो के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं कि दोनों की जो कैपिटल है वो भी इक्वल होनी चाहिए। तो ऐसा करने के लिए हो सकता है किसी पार्टनर को एक्स्ट्रा कैपिटल ब्रिंग इन करना पड़े, यानी इन्वेस्ट करना पड़े इस फर्म में, और हो सकता है किसी पार्टनर के जो कैपिटल है वो डिसाइडेड न्यू कैपिटल के अमाउंट से ज़्यादा हो तो वो विड्रॉ भी कर सकता है कैश को। ओके, तो इस टाइप से partner's capital अकाउंट में एडजस्टमेंट्स किए जाते हैं। होप सो आपको समझ में आया होगा। Thank you.